नमस्कार, आप देख रहे हैं local News 24। हमारे संवाददाता राहुल मिश्रा की रिपोर्ट। गैंग रेप कांड में निर्भया के आरोपियों को सात साल बाद फांसी पर लटकाए जाने के बाद महिलाओं के बीच जश्न का माहौल है। देश के चर्चित गैंग रेप कांड में निर्भया के आरोपियों को सात साल बाद फांसी पर लटकाए जाने के बाद जहां देश में महिलाओं के बीच जश्न का माहौल है, वहीं रोहतास में भी महिलाओं और लड़कियों में खुशी देखने को मिली। महिलाओं ने बड़े ही बेबाकी से अपनी राय रखी और इसे महिलाओं की जीत बताया। दरअसल महिला अधिवक्ता मनीष मनीषा दुबे ने कहा कि वह न्यायपालिका को धन्यवाद देना चाहती है। इस तरह के फैसले से दोषियों में भय का एक माहौल बनेगा कि गलत करने पर ऐसा ही परिणाम होगा। भले ही निर्भया को न्याय पाने में विलंब हुआ, लेकिन यह स्वागत योग्य कदम है। आज भारत की हर बेटी, हर माँ न्यायपालिका, निर्भया की माँ खासकर वकील सीमा को धन्यवाद देती है कि जिस तरह से न्याय के लिए डट कर उन्होंने मुकाबला किया और हार नहीं मानी। कॉलेज के प्रोफेसर सुधा पांडे कहती है कि सात साल के बाद फांसी हुई, यह सबसे अच्छी बात हुई, क्योंकि कम से कम समाज में यह मैसेज गया कि अगर लड़कियों के साथ दुष्कर्म जैसे घिनौना वारदात को अंजाम दिया जाता है तो किसी भी रेपिस्ट किसी भी कीमत पर कानून के लंबे हाथों से बचे नहीं जा सकते।
सोलह बारह बारह को देश को शर्मसार करने वाली घटना हुई थी। ऐसी घटनाएं तो प्रतिदिन सैकड़ों की संख्या में होते रहती है, किंतु इस तरह के न्याय से न्यायपालिका को सबसे पहले मैं धन्यवाद देना चाहती हूँ, ताकि लोगों में भय प्राप्त हो सके और भय का एक माहौल बन सके कि गलत करने पे ऐसा ही परिणाम होगा। पुलिस और न्यायपा कुछ लोग कहते हैं कि न्याय पाने में विलंब हुआ, चूँकि मैं न्यायपालिका से ही जुड़ी हुई हूँ और मैं वहीं कार्यरत हूँ, इसलिए मैं चाहती हूँ न्याय हमारे भारतीय संविधान में ये बनाया गया है कि आप आखिरी दम तक अगर आप निर्दोष हैं तो आपके बचने का चांस है। हाँ, थोड़ी सी अगर चार्जशीट वगैरह आ जाती हैं या न्यायपालिका हमारी थोड़ी सी हम लोग का विलंब हुआ है इस कार्य में, इसको थोड़ा त्वरित न्याय दिया जाता तो शायद ज़्यादा रिलैक्स रहता। आज भारत की हर एक बेटी और हर एक माँ न्यायपालिका को और सीमा जी को साथ में उनकी माँ को बहुत बहुत धन्यवाद देती हैं। और मैं अपील करती हूँ कि भारत की हर एक माँ और हर एक औरत और हर एक स्त्री इस तरह डट के अपना मुकाबला करे और अंतिम दम तक जब तक न्याय नहीं मिल जाए और दोषियों को सज़ा नहीं मिल जाए तब तक हम लोग को इस क्षेत्र में काम करते रहना है। जय भारत, जय हिंद, जय न्यायपालिका।
निर्भया के गुनाहगारों को जो सात साल के बाद फांसी हुई तो ये तो सबसे अच्छी बात हुई, क्योंकि कम से कम समाज में ये तो मैसेज गया कि अगर तुम लोग लड़कियों के साथ अन्याय करोगे, इस तरह की बर्बरतापूर्ण कार्य करोगे, रेप करोगे, तो फिर कुछ न तुम लोग को फांसी से लटकाया जाएगा। तो ये भय पैदा करेगा समाज में, जो रेप करने वाले लोग हैं उनके मन में भय होगा और जिसके कारण ये सब नहीं होगा। और अगर ये नहीं होता है तो हमारा समाज बिल्कुल सुंदर सुव्यवस्थित हो जाएगा, जहां लड़कियों के साथ हमेशा रोज़ के दिन कुछ न कुछ अखबारों में देखने को मिलता है, न्यूज़ में आते रहता है, जो बहुत ही दुखद स्थिति कायम करता है। इसलिए बहुत ही अच्छा हुआ, देर तो हुआ लेकिन ये न्याय हम लोगों को मिला और इसलिए आज का दिन महिलाओं के लिए काफ़ी खुशी का दिन माना जाएगा।
अगर सच माने तो कहते हैं कि माँ के दुआएं कभी बेकार नहीं जाती है। माँ अगर हर माँ इसी तरह से किसी के बेटी के साथ ऐसा हो और हर माँ एक साथ निकल जाए इस तरह का प्रतिज्ञा लेकर कि नहीं करो या मरो, हम किसी तरह से बच्ची को न्याय दिला कर ही रहेंगे, तो कभी भी हमारा देश इस तरह से नहीं रहेगा और कभी भी रेप नहीं होगा।
फैसला वो बिल्कुल सही है और इसके लिए सबों को धन्यवाद देते देते मैं मीडिया कर्मी को भी धन्यवाद देती हूँ ताकि ये जो आवाज़ उठाए हैं उसका असर समाज में भी जाएगा, लोगों में भर भय बना रहेगा और आगे इस तरह का काम करने के लिए लोग ये नहीं करेंगे कि हमको ये काम करना है। बहुत गलत मतलब है, इस तरह का काम कभी होना ही नहीं चाहिए किसी भी के साथ।